चलिए अब बात करते हैं सियासत की खबरों का। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत Hemant Soren की विधायकी पर मंडरा रहे खतरे की सबसे पहले बात। दरअसल ऑफिस ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में Hemant Soren पर चुनाव आयोग ने अपनी राय राजभवन भेज दी है। अब राज्यपाल Hemant Soren की विधानसभा सदस्यता पर फैसला कुछ देर में ले सकते हैं। बता दें कि राज्यपाल रमेश बैस दिल्ली से दोपहर करीब दो बजे रांची पहुंच चुके हैं। सोरेन की सदस्यता को फिलहाल राजभवन में अफसरों की मीटिंग चल रही है और वही फैसला करेंगे कि आखिर उनकी सदस्यता का करना क्या है। वहीं इलेक्शन कमीशन के पत्र पर सोरेन का बयान भी सामने आया है, जिस पर उन्होंने कहा है कि ऐसा लगता है कि बीजेपी नेता और सांसदों ने रिपोर्ट तैयार की है। साथ ही उन्होंने बीजेपी पर जुबानी तंज कसते हुए कहा है कि संवैधानिक संस्थाओं और एजेंसियों को बीजेपी दफ्तर ने टेक ओवर कर लिया है। भारतीय लोकतंत्र में ऐसा कभी नहीं देखा गया। वहीं CM Hemant Soren की विधायकी पर मंडरा रहे खतरे की Jharkhand की सियासत में उबाल आ गया है। Hemant Soren इसके पीछे बीजेपी का हाथ करार दे रहे हैं। पूरे मामले पर लेटेस्ट अपडेट के साथ हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे सहयोगी अमित कुमार।
देखिए, जो जानकारी मिल रही है कि Hemant Soren को बुलाकर अब इस पूरे मामले के लिए के बारे में जो भी फैसला होगा वो हो सकता है कि पर्सनली वो उनको जानकारी दे, क्योंकि जो जानकारी मिल रही है कि इसमें जो जो भी कंसल्टेशंस का काम था वो लगभग पूरा हो चुका है राज्यपाल का। अब ऐसे में उनको अपना फैसला बताना है, तो ये फैसला बताने का दो तरीका हो सकता है कि या तो नोटिफिकेशन जारी करके या मीडिया के जरिए वो बता दें, क्योंकि मामला मुख्यमंत्री का है। तो ऐसे में जो जानकारी, जो सोर्सेज बता रहे हैं राजभवन के कि राज्यपाल से मुलाकात कर सकते हैं, उनको बुला सकते हैं जो मुख्यमंत्री Hemant Soren हैं, और उनको खुद इस पूरे मामले की जानकारी दे सकते हैं। तो शाम को ये मुलाकात हो सकती है। हालांकि समय अभी नहीं बताया गया है, लेकिन सिर्फ इतना बताया गया है कि जो मुख्यमंत्री Hemant Soren हैं वो मुलाकात कर सकते हैं और इस पूरे मामले की जानकारी जो है राज्यपाल रमेश बैस खुद मुख्यमंत्री को देंगे। पर्सनली उनको ये बताएंगे कि चुनाव आयोग ने इस पूरे मामले में, जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में क्या फैसला दिया है, क्या सलाह दिया है, जिसके आधार पर राज्यपाल ने क्या फैसला लिया है। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण मुलाकात शाम को होने की संभावना है। हालांकि समय का को तय नहीं है, लेकिन इंतजार सबका है, क्योंकि आज शाम तक में आप देखिए ये सारे डेवलपमेंट्स जो हैं वो पूरे होने हैं। सबसे बड़ी बात की ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में जो सलाह मशवरा का दौर था वो खत्म हुआ, फैसले का वक्त आ गया है। चुनाव आयोग ने सीलबंद अपना अपना ओपिनियन, अपना फैसला दे दिया है। अब राज्यपाल को सार्वजनिक करने का वक्त है, तो बस इंतजार उसी का हो रहा है कि कब राज्यपाल इस इस पूरे मामले में फैसला सुनाए, क्योंकि जो जानकारी मिल रही है कि Hemant Soren की सदस्यता रद्द होने की पूरी संभावना है। तो बस इंतजार उस ऑफिशियल होना है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट का है जो कि राज्यपाल करेंगे। लेकिन जानकारी यही है कि शायद ऑफिशियल होने से पहले या अधिसूचना जारी होने से पहले Hemant Soren, क्योंकि मुख्यमंत्री है, उनको बुलाकर इस बात की पर्सनली जानकारी दे सकते हैं और इसीलिए शाम को Hemant Soren की मुलाकात राज्यपाल के साथ हो सकती है।